जय हिंद डियर स्टूडेंट, स्वागत है आपके अपने चैनल STUDENT WAR में। गाइस, जैसा कि आप सभी साथियों को मालूम है कि पल पल की लेटेस्ट अपडेट हो या किसी भी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब संबंधित कोई भी अपडेट हो या गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन यहाँ पे आप लोगों को करवाई जाती है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे ताकि समय-समय पे आप लोगों को इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। तो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आज आपका DAILY CURRENT AFFAIRS के सेशन में। और आज हम आपके सामने 20 मार्च का CURRENT AFFAIRS लेके हाजिर है और सेशन बहुत ही शानदार होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। और देखिए सेशन में मज़ा भी आने वाला है। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप लोगों के लिए यहाँ पे टॉप 10 क्वेश्चन लेके हाजिर है CURRENT AFFAIRS का। और ये जो CURRENT AFFAIRS आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट होगा, बता दूँ यहाँ पे अभी जो एग्ज़ाम होने वाली है 2021 में जितनी भी एग्ज़ाम होगी उनके लिए महत्वपूर्ण होगा। जैसे एसएससी जीडी वाले स्टूडेंट हो गया, ओके, एसएससी, एसएससी मल्टीटास्किंग वाले और DRDO MTS के स्टूडेंट्स हो गया, और आपकी एग्ज़ाम हो गई एनटीपीसी सीबीटी 2 के लिए CURRENT AFFAIRS यहाँ पे महत्वपूर्ण होगा। Then all government exam, then banking की एग्ज़ाम, इनके लिए भी यहाँ पे आप लोगों का जो सेशन है इम्पोर्टेंट होने वाला है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज से सेशन स्टार्ट किए हैं और बहुत ही शानदार यहाँ पे क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और हाँ, यहाँ पे एक सेशन और CURRENT AFFAIRS का लाया जाएगा जो कि 2019 से लेके 2020 के महत्वपूर्ण करंट, महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS के बारे में यहाँ पे चर्चा करेंगे। ओके, एक सेशन अलग से ये भी लाया जाएगा। Okay, DAILY CURRENT AFFAIRS session भी चलता रहेगा और जो 2019 से 20 वाला आप लोगों का सेशन है वो भी यहाँ पे आप लोगों का चलेगा। स्टार्ट करते गाइस आज का CURRENT AFFAIRS का सेशन। चलिए बने रहिए वीडियो में अंतिम तक। तो डियर स्टूडेंट, आज का बहुत ही शानदार और प्यारा सा क्वेश्चन आपके सामने है और पहला CURRENT AFFAIRS आपके सामने है कि हाल ही में कौन तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है कि हाल ही में कौन तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। जान मुगुफुली, सामिया सुलुहु हसन, मेंदाना सुसन या बर्दो कैरी। तो बहुत ही प्यारा सा और शानदार यहाँ पे क्वेश्चन था। अब बता दूं आप लोगों को, अभी जो हाल ही में तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है उनका नाम है सामिया सुलुहु हसन। ओके, आप लोगों को नाम याद रख लेना है, सामिया सुलुहु हसन। चलिए सामिया सुलुहु हसन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बात जानेंगे। जैसा कि इमेज में दिखाई दे रही लेडी आप लोगों को, यही है सामिया सुलुहु हसन जो कि तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। ओके, तो आप लोगों को बता दूं इसके बारे में, ये जो महिला है तंजानिया की पहली राष्ट्रपति बनी है। और ये आप लोगों की बता दूं इकसठ वर्षीय हसन ने पूर्व राष्ट्रपति जॉन मगुफुली की हृदयघात के कारण मृत्यु हो गई। ओके, तो इस वजह से अभी चुनाव किया गया दोबारा वहाँ पे, और यहाँ पे चुनाव में आप लोगों की जो है सामिया सुलू हसन ये यहाँ की पहली महिला राष्ट्रपति बन चुकी है। चलिए बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आप लोगों का है, देखिए जितने भी क्वेश्चन यहाँ पे मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। ओके, हाल ही में किसे नीदरलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में चौथी बार लगातार चुना गया है? बहुत ही प्यारा और शानदार और महत्वपूर्ण क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल सकता है आप लोगों को। हाल ही में किसे नीदरलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में लगातार चौथी बार चुना गया है? तो बता दूं आप लोगों को, अभी हाल ही में आप लोगों का जो है मार्क रुट्टे, मार्क रुट्टे को हाल ही में चौथी बार लगातार नीदरलैंड का प्रधानमंत्री चुना गया है। तो इसका उत्तर आप लोगों को ध्यान में रख लेना है। ओके, देखिए यहाँ पे ये इमेज में दिखाई दे रहे हैं, यही है आपके नीदरलैंड के चौथी बार लगातार राष्ट्र प्रधानमंत्री बनने वाले। ओके, इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है मार्क रुट्टे। आप लोगों को नाम याद रख लेना है, एग्जाम में आईएमपी हो जाता है एग्जाम की दृष्टि से और आप लोगों को देखने को मिलेगा। ओके, लगातार चौथे कार्यकाल के लिए चुने गए हैं। ओके, और देन यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट आप लोगों को ध्यान में रखना है, जो नीदरलैंड है, ओके नीदरलैंड, इसकी राजधानी क्या है? ओके, तो इसकी राजधानी आपकी है एम्स्टर्डम। क्या है? एम्स्टर्डम है, आप लोगों को ध्यान में रख लेना है। और और नीदरलैंड की जो मुद्रा है, ओके नीदरलैंड की मुद्रा वो क्या है? तो नीदरलैंड की मुद्रा आप लोगों को ध्यान में रखना है, यूरो होती है। ओके, जैसे भारत की रुपया होती है वैसे नीदरलैंड की मुद्रा यूरो होती है। देन इसकी राजधानी एम्स्टर्डम है। और लगातार चौथी बार जो प्रधानमंत्री बने हैं वो आपके बने हैं मार्क रुट्टे बने हैं। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है बहुत ही प्यारा सा और शानदार क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में 20 मार्च को, कब? हाल ही में 20 मार्च को किस दिवस के रूप में मनाया गया है? विश्व गौरैया दिवस, विश्व जल दिवस, विश्व पृथ्वी दिवस, उपरोक्त सभी। तो डियर स्टूडेंट आप लोगों को ध्यान में रखना है, हाल ही में आप लोगों का जो है विश्व गौरैया दिवस मनाया गया है। क्या मनाया गया है? विश्व गौरैया दिवस मनाया गया है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेंगे, जैसे कि आपको बता दूं 20 मार्च को हाल ही में मनाया गया वर्ल्ड स्पैरो डे यानी गौरैया दिवस। तो ये कब से मनाया जाता है तो आप लोगों को बता दूं यहाँ पे। चलिए इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे 20 मार्च को मनाया जाता है आप लोगों का, ओके, गौरव गौरैया दिवस। क्यों मनाया जाता है? तो देखिए पक्षियों को सुरक्षित करने के लिए यानी जागरूकता बढ़ाने के लिए आप लोगों का मनाया जाता है विश्व गौरैया दिवस। यहाँ पे आप लोगों की इम्पोर्टेंट बात है कि सबसे पहले जो विश्व गौरैया दिवस मनाया गया था वो 2010 में मनाया गया था। ओके, ये आप लोगों को क्वेश्चन देखने को मिल सकता है कि सबसे पहले कब मनाया गया था। और यहाँ पे 2020 की जो थीम थी, विषय था, वो क्या था गौरैया दिवस का? तो ये था I love Gauraiya. Okay, I love Gauraiya. तो ये भी आप लोगों को ध्यान में रख लेना है। सबसे पहले आप लोगों को ध्यान रखना है कि क्यों मनाया जाता है, तो 20 मार्च को गौरैया दिवस तो मनाया जाता है, यहाँ पे पक्षियों की सुरक्षा में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। और कब मनाया जाता है? तो 20 मार्च को मनाया जाता है। इसकी जो 2021 की थीम थी वो क्या थी? तो I love गौरैया थी। ओके, और ये सबसे पहले यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है जो मनाया गया था सबसे पहले प्रथम बार, तो वो 2010 को मनाया गया था। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा और शानदार क्वेश्चन है। हाल ही में I double S F shooting विश्व कप कहाँ चल रहे हैं? रूस, जापान, ब्राज़ील, भारत। तो आपको याद में रखना है आप लोगों के जो I double S F shooting विश्व कप चल रहे हैं अभी वर्तमान में, वो आपके भारत में चल रहे हैं। और भारत में कहाँ? तो नई दिल्ली में। ओके, नई दिल्ली में चल रहे हैं। देखिए ये आप लोगों का इवेंट चल रहा है। Okay, I double S F shooting world cup चल रहा है, जिसमें 10 metre air pistol team event में भारतीय मेंस और वुमेन्स टीम को गोल्ड में गोल्ड। ओके, यशस्विनी ने लगातार दूसरे दिन स्वर्ण पदक पर निशाना साधा है। तो लगातार दूसरे दिन यहाँ पे यशस्वी ने दो गोल्ड अभी तक जीत चुका है। अब बता दूँ यहाँ पे, चलिए इम्पोर्टेंट आप लोगों को क्या ध्यान में रखना है, तो यहाँ पे सबसे पहले ध्यान रखना है जैसे कि मनु भाकर खिलाड़ी है और यशस्विनी, ओके, तो इनका दोनों का नाम याद रख लेना, ये दोनों किस खेल से संबंधित है? तो शूटिंग से संबंधित है। ओके, जैसे मेंस में नाम याद रख लोगे अभिषेक शर्मा, सौरभ चौधरी और शाहजार रिजवी, ये तीनों पुरुष है और ये आप लोगों की ये भी शूटिंग से संबंधित है। ओके, अब यहाँ पे जैसा कि अभी तक भारत ने कितने गोल्ड जीत चुका है, तो देखिए लगातार दिल्ली में चल रहे I double S F shooting world cup के तीसरे दिन भारत ने 10 मीटर एयर पिस्टल मेंस और वुमेन्स दोनों इवेंट में गोल्ड मेडल अपने नाम किया है। ओके, और ये आप लोगों को ध्यान में रखना है, इसका जो लास्ट वीडियो लाऊंगा मैं वो यहाँ पे एक अलग से लाऊंगा जब फाइनल हो जाएगा। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा और शानदार और वेरी वेरी आईएमपी और मोस्ट आईएमपी, विश्व खुशहाली सूचकांक में, विश्व खुशहाली सूचकांक में वर्तमान में 2021 में भारत का कौन सा स्थान है? यानी वर्ल्ड हैप्पीएस्ट इंडेक्स में आप लोगों को बताना है 2021 में क्या रैंक हमारी है भारत की। तो यहाँ पे ऑप्शन आप लोगों को दिया है एक सौ चालीसवां, एक सौ उनचालीसवां, एक सौ उनचासवां या एक सौ इकतालीसवां। तो आपको ध्यान में रखना है हमारे भारत की जो रैंक है वो एक सौ उनचालीसवीं है विश्व खुशहाली सूचकांक में। अब बात करेंगे इससे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की जो एग्जाम की दृष्टि से आपके महत्वपूर्ण हो जाएंगे। ओके, तो सबसे पहले बता दूं यहाँ पे 20 मार्च को विश्व खुशहाली दिवस मनाया जाता है। कौन सा? 20 मार्च को विश्व खुशहाली दिवस मनाया जाता है। फिनलैंड के लोग सबसे ज़्यादा खुश है। ओके, यानी इस रैंकिंग के अनुसार सबसे पहले स्थान पर कौन है? तो फिनलैंड के व्यक्ति है। सबसे ज़्यादा खुश कहाँ के व्यक्ति रहते हैं? तो फिनलैंड के व्यक्ति रखते हैं, और सबसे कम अफगानिस्तान के। और भारत का जो रैंकिंग है वो एक सौ उनचालीसवां है। ये आप लोगों को ध्यान रखना है, एग्जाम की दृष्टि में इम्पोर्टेंट हो जाएगा। 20 मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड हैप्पीनेस डे, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। जो इसमें एक सौ उनचास देशों ने भाग लिया था। ओके, कुल एक सौ उनचास देशों के द्वारा यहाँ पे रैंकिंग डिसाइड की गई है। उनचास देशों में भारत का एक सौ उनचालीसवां स्थान है और फिनलैंड का पहला स्थान है, देन अफगानिस्तान का सबसे अंतिम यानी एक सौ उनचासवां है। ये आप लोगों को नोट डाउन कर लेना है। देन सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे अब विश्व खुशहाली दिवस की, तो जो कि 20 मार्च को मनाया जाता है। और सबसे पहले जो मनाया गया था वो संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा कब मनाया गया था? 2013 में मनाया गया था। ओके, ये आप लोगों को नोट डाउन कर लेना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। हाल ही में चर्चा में रही स्वात घाटी कहाँ पर स्थित है? तो आप लोगों को ध्यान में रखना है, ये आप लोगों की कहाँ है? पाकिस्तान में है। ओके, स्वात घाटी पाकिस्तान में है। देखिए जो आपकी स्वात घाटी है वो कहाँ पे है? तो पाकिस्तान में है। और ये पाकिस्तान में कहाँ है? तो खैबर पख, देखिए स्वात पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा के मलकन डिवीज़न का जिला है। इस्लामाबाद से 160 किलोमीटर दूर है, ये आप लोगों को याद रखना है। ओके, और यहाँ पे इम्पोर्टेंट क्या याद रखना है? तो देखिए स्वात घाटी को पाकिस्तान का स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्वात घाटी को पाकिस्तान का स्विट्जरलैंड भी कहा जाता है। ये यह इलाका स्वात नदी के ऊपरी हिस्से पर बसा हुआ है। ओके, स्वात नदी जो आपकी स्वात घाटी की जीवन रेखा है।
यहाँ पे इस शब्द का उल्लेख ऋग्वेद में भी मिलता है, ये आप लोगों को नोट डाउन कर लेना है और कुछ यहाँ पे इम्पोर्टेंट नहीं याद रखना है। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, जैसे कि एंटीलिया केस में मनसुख हिरेन की मौत की जांच करने वाली एजेंसी का नाम क्या है। अभी बता दूं, हाल ही में जो महाराष्ट्र में उथल पुथल हुआ है, जैसे कि एंटीलिया केस चल रहा है और मनसुख हिरेन की इसमें मौत हो चुकी है, तो ये जो यानी इस पे जो जैसे कि इस घटना के कारण महाराष्ट्र की जो सरकार है, उद्धव सरकार, उस पे भी काफ़ी सवाल खड़े होते हैं और काफ़ी सवाल के दायरे में है। तो ये जो एंटीलिया केस है आपका, ओके, इसमें मनसुख हिरेन की जो मौत हुई थी उसकी जांच करने वाली एजेंसी का क्या नाम है वो आपको बताना है, एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो जाता है। N I A, A T S, E D, raw क्या है इनमें से, तो आपको ध्यान में रखना है। जो आपकी एटीएस है वो यहाँ पे इसकी जांच कर रही है एंटीलिया केस की। ओके है, मनसुख भाई हिरेन की मौत के बारे में जांच कर रही है आपकी एटीएस टीम। अब जानेंगे एटीएस टीम के बारे में महत्वपूर्ण बातें जो आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। सबसे पहले एटीएस का पूरा नाम जानेंगे। इसका पूरा नाम क्या है? Anti terrorism squad. Okay, note down कर लूँगे आप, नाम इंपॉर्टेंट होगा। एंटी टेररिज्म स्क्वाड यह एक पुलिस सर्विस है। इसे उन्नीस सौ उनब्बे में मुंबई पुलिस के additional police commissioner Aftab Ahmad Khan ने बनाया था। इंपॉर्टेंट हो जाता है इतना आप लोगों के लिए। और नेक्स्ट पॉइंट, यह उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, केरल, गुजरात, पश्चिम बंगाल और बिहार में ऑपरेट करती है। इसे महाराष्ट्र के सीनियर आईपीएस अफसर गाइड करते हैं। ओके, देन आगे बात कर लेते हैं। एटीएस की मदद से पूरे देश में आतंकी गतिविधियों पर नज़र रखी जाती है। ओके, एटीएस कॉम्बेटिंग एक्शन और आतंकी खतरों से बचाव में स्पेशलाइज फोर्स होती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट और नेक्स्ट जानते हैं, इस स्क्वाड को बनने के बाद से अब तक कितने तेईस गैलेंट्री अवार्ड मिल चुके हैं, कितने तेईस गैलेंट्री अवार्ड मिल चुके हैं, आपको ध्यान में रखना है। मुंबई हमले के दौरान भी एटीएस ने ताज और ओबेरॉय होटल का मोर्चा संभाला था। ओके, बात करेंगे, ओके, तेईस गैलेंट्री अवार्ड मिल चुके हैं, ये तो आप लोगों को ध्यान रखना ही है, एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण होगा। इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनब्बे में हुई थी। एटीएस का पूरा नाम एंटी टेररिज्म स्क्वाड भी है। मुंबई हमलों के बारह मुंबई हमलों के बाद से खासकर मुंबई में बारह साल के बच्चों को इस स्क्वाड का हिस्सा बनाया जाने लगा। इन्हें under covering under cover training दी जाती है, यानी बारह साल के बच्चों को भी यहाँ पे शामिल किया जा रहा है और अंडर ट्रेनिंग दी जा रही है उनको अंडर कवर की। ओके, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। एटीएस आतंकी घटनाओं या धमकियों से जुड़ी जानकारी जुटाती है, आईबी और रॉ के साथ भी जानकारी साझा करती है। किसी भी तरह की क्रिमिनल फ्रॉड माफिया पर एटीएस नज़र रखती है। तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण था ये क्वेश्चन और एग्जाम में देखने को मिल सकता है, तो आप लोगों को ध्यानपूर्वक नोट कर लेना है।
बात करेंगे यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण मुद्दे की और बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है। भारत सरकार द्वारा वर्ष 2019 में कुल कितनी बैंकों का विलय कर दिया गया था? ओके, आप लोगों को बताना है कि जो भारत सरकार है उसके द्वारा वर्ष 2019 में कुल कितनी बैंकों का विलय कर दिया गया था। तो यहाँ पे बता दूँ आप लोगों को 2019 में कुल 16 बैंक का भारत सरकार के द्वारा यहाँ पे विलय कर दिया गया था। देखिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जानेंगे बैंक के बारे में। भारत में बैंकिंग सिस्टम का संचालन reserve bank of India RBI करता है, ये आप लोगों को मालूम है। बैंकों का बैंक कहा जाता है आरबीआई को। ओके, एक अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी और इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ पे है तो मुंबई में है, आप लोगों को ध्यान रखना है। ओके, देन इन्हें बैंकों का बैंक भी कहा जाता है। आरबीआई ने सभी बैंकों को चार कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है। कौन कौन सी कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है तो देखिए आरबीआई के अनुसार देश में commercial bank, small finance bank, payment bank, cooperative bank, इस प्रकार चार प्रकार से बैंकों को डिवाइड कर रखा है। ओके, देन यहाँ पे इंपॉर्टेंट, देश में कुल कितनी बैंक है अभी? तैंतीस बैंक है। कितनी? तैंतीस बैंक है। इनमें से बारह पब्लिक सेक्टर की है। कितनी? बारह पब्लिक सेक्टर की है और इक्कीस जो है वो प्राइवेट बैंक आती है। कितनी? इक्कीस प्राइवेट बैंक आती है अभी वर्तमान में। ओके, और जो आपका एसबीआई है वो देश का सबसे बड़ा बैंक है, आप लोगों को ध्यान में रखना है। एसबीआई देश का सबसे बड़ा बैंक है, ये भी आप लोगों को नोट डाउन कर लेना है। 2019 में एसबीआई में आठ बैंकों का, कितना? आठ बैंकों का विलय किया गया था 2019 में। ओके, एसबीआई में आठ बैंकों का विलय हुआ था। इसके बाद एसबीआई दुनिया के 50 सबसे बड़े बैंकों में शामिल हो गया था। बात करेंगे भारत सरकार ने 2019 में कुल 16 छोटे पब्लिक सेक्टर के बैंकों का विलय बड़े बैंकों में कर दिया था। ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। पैसे जमा करना, लोन देना, ऑनलाइन बैंकिंग और एटीएम कार्ड जैसी सेवाएँ सिर्फ कमर्शियल बैंक ही देते हैं। ओके, पेटीएम और एयरटेल भी एक तरह के बैंक है, पर ये पेमेंट बैंक है। कैसे पेमेंट बैंक है? देन यहाँ पे इम्पोर्टेंट अब बात आ जाती है, सरकार दो सरकारी बैंकों को प्राइवेट करना चाहती है। अभी हाल ही में आप लोगों के द्वारा यानी जो है एक बिल पास किया गया है जिसमें सरकार यहाँ पे दो बैंकों का विलय करना चाहती है वर्तमान में 2021 में। तो अगर ऐसा कर देती है तो आप लोगों के पास जो है देश में सिर्फ 10 पब्लिक बैंक बच जाएगी और 23 प्राइवेट बैंक हो सकते हैं। अभी हुआ नहीं है, बाकी दो बैंक के विलय होने के बाद ऐसा हो जाएगा। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है बहुत ही प्यारा सा और शानदार क्वेश्चन।
हाल ही में भारतीय नौसेना का कौन सा एयरक्राफ्ट मध्य प्रदेश के ग्वालियर में क्रैश हो गया? बहुत ही प्यारा सा और शानदार क्वेश्चन। हाल ही में भारतीय नौसेना का कौन सा एयरक्राफ्ट मध्य प्रदेश के ग्वालियर में क्रैश हो गया? MiG 21, Mirage, Sukhoi, Rafale. तो बहुत ही प्यारा सा और शानदार क्वेश्चन है, आप लोगों को ध्यान में रखना है। जो आपका मिग 21 एयरक्राफ्ट है वो मध्य प्रदेश के ग्वालियर में हाल ही में क्रैश हो गया है। इससे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जानेंगे जो आप लोगों के लिए एग्जाम की दृष्टि में बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में नौसेना का ट्रेनी एयरक्राफ्ट मिग 21 बुधवार को क्रैश हो गया। इसमें ग्रुप कैप्टन शहीद हो गए। मिग 21, ओके, तो बात करेंगे मिग 21 के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की। तो सबसे पहले बता दूं, ये मिग रूस में बना लड़ाकू विमान है। तो मिग मिग को जो है बनाया गया वो कहाँ बनाया गया है? तो रूस में बनाया गया है। इसका डिज़ाइन और निर्माण सोवियत सोवियत संघ के मिकोयन गुरेविच ब्यूरो ने किया। इसी कंपनी का शॉर्ट नेम मिग है। ओके, मिग कंपनी की स्थापना 8 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को की गई थी। इसके फाउंडर मिखाइल गुरेविच और अर्टेम मिकोयन थे। ओके, then यहाँ पे इम्पोर्टेंट फैक्ट आप लोगों को ध्यान में रखना है। ओके, तो इम्पोर्टेंट देखिए यहाँ पे जो भारत ने मिग कंपनी का सबसे पहला विमान मिग 21 1961 में खरीदा था। यह सिंगल इंजन सिंगल सीटर था। 2006 में इसे अपग्रेड किया गया था। और नेक्स्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट, भारत में 1985 में मिग मिग 27 खरीदे। यह उस दौरे का बेहतरीन लड़ाकू विमान था। दिसंबर 2019 में इसे भारतीय सेना ने रिटायर कर दिया था। मिग 27 कम ऊंचाई से भी सटीक निशाना लगा सकता है। देखिए, पाकिस्तान के साथ हुए 1971 के युद्ध में मिग 21 और 1999 के कारगिल युद्ध में मिग 21 के साथ मिग 27 ने अहम किरदार निभाया था। ओके, ये आप लोगों को ध्यान में रख लेना है। ओके, यहाँ पे तो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट आप लोगों को ध्यान में रख लेना है। मिग 21 जो है रूस का लड़ाकू विमान है जिसको हम लोगों ने खरीदा था। ओके, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ उनचालीस में 8 दिसंबर को हुई थी। और मिग 21 जो कंपनी का सबसे पहला विमान था वो हमने मिग 21 खरीदा था 1961 में। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की ओर और, बहुत ही प्यारा सा और शानदार क्वेश्चन। और क्वेश्चन क्या है? तो क्वेश्चन आपका है, पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी को विधानसभा चुनाव जिताने के लिए किस यूनिवर्सिटी के विद्यार्थी द्वारा रणनीति बनाई गई है?
हाल ही में अभी जो जैसा कि आप लोगों को मालूम है पश्चिम बंगाल में विधानसभा के चुनाव होना है और उसमें जो पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री है वर्तमान ममता बनर्जी, उनके लिए यूनिवर्सिटी के विद्यार्थियों ने यहाँ पर रणनीति बनाई है चुनाव जीतने के लिए। और वो कौन सी यूनिवर्सिटी के विद्यार्थी है, हिंदू, मुस्लिम यूनिवर्सिटी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी या आईआईटी। तो बता दूं यहाँ पे आप लोगों को जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के विद्यार्थी है उनके द्वारा यहाँ पर रणनीति बनाई गई है। ओके, बात करेंगे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के बारे में तो आप लोगों को ध्यान में रखना है कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑक्सफोर्ड के बारे में। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की स्थापना कब की गई थी, तो यहाँ पे आप लोगों को ध्यान में रखना है सन यहाँ पे एक, एक हज़ार छियानवे में की गई थी। ओके, देखिए यहाँ पे कुछ इम्पोर्टेंट, जैसे कि इसे दुनिया की दूसरी सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी माना जाता है। सबसे पुरानी इटली की बोलोग्ना यूनिवर्सिटी है जिसकी स्थापना एक हज़ार अट्ठासी में हुई थी। ओके, तो यहाँ पे इम्पोर्टेंट रख लेना है, आपकी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की स्थापना जो है वो एक हज़ार छियानवे में हुई थी। इसे दुनिया की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी माना जाता है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ओके, चलिए तो डियर स्टूडेंट यह थे आज के आपके टॉप टेन महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS जो कि आपकी एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते। तो जाते जाते कुछ अंतिम यहाँ पे जीके के इम्पोर्टेंट फैक्ट देखेंगे जो आपके लिए महत्वपूर्ण होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे बता दूँ, गांधी जी की दुनिया की दुनिया में सबसे ऊंची जो सत्तर फीट की प्रतिमा है वो पटना में है। आप लोगों को एग्जाम में अगर पूछे कि गांधी जी की दुनिया में सबसे ऊंची मूर्ति कहाँ है तो पटना में है जो कि सत्तर फीट ऊंची है। ओके, देन यहाँ पे आप लोगों का कुछ इंपॉर्टेंट जैसे कि फैक्ट बता दूं, यहाँ पे नोटा का बटन का जो रंग होता है वो गुलाबी रंग होता है, आप लोगों को ध्यान में रखना है। और भारत जो है नोटा, नोटा का विकल्प उपलब्ध कराने वाला विश्व का एक चौदहवां देश है। जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि जैसे कि आप लोगों का जो है चुनाव आयोग के द्वारा एक बटन शामिल की गई थी जिसका नाम है नोटा और इसका फुल फॉर्म होता है नन ऑफ दिस अबव, यानी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो रंग होता है बटन का वो गुलाबी होता है, आप लोगों को ध्यान रखना है। ओके डियर स्टूडेंट, तो इतने इंपॉर्टेंट पॉइंट थे आप लोगों की एग्जाम की दृष्टि से। डियर स्टूडेंट, हमारे द्वारा बनाया गया CURRENT AFFAIRS का सेशन अगर पसंद आ रहा हो तो अधिक से अधिक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे ताकि डेली आप लोगों को वीडियो मिलते रहें। जय हिंद डियर स्टूडेंट, मिलेंगे हम इसी प्रकार के लेटेस्ट अपडेट के साथ। Thank you guys.